Hello friends, welcome to our YouTube channel Knowledge Info आज हम बात करने वाले हैं English Grammar Ultimate App के बारे में देखिए हम सब भी जानते हैं कि हम सब भारती हैं और हम लोग को हिंदी अच्छी प्रकार से आती है पर English का यूज हर जगे होते हैं बैंक में हो चाहे आफिसे में हो चाहे इंडेस्टीस में हो और चाहे आप आप इंटर्टेट्मेंट सेक्टर में भी हो हर जगे हमें English Language की जरुवत पढ़ती ही पढ़ती है तो English Language हम सुधारे कैसे और सबसे बड़ी बात है इंग्लिस लेंगर जो है grammar पर बेस्ट होती है और grammar अगर हमाई अच्छी है तो हमाई इंग्लिस आटोमेटिक अच्छी हो जाएगी स्सेर को लेगा और इसके बाद जो है आप इसको ढous lagi ने बाद स्टालिशन करने के बाद आप English also एक भी करने के आप पनी आप प्रबैंगे आफ पहेन स्कवाने में दूस के बादे में रूज के बारे मे बारे में आज्च आप बनावून और सारी चीजह आप पाएंगे ताइप आफर्मिटिव इन्टो इनजिय आप वह के बारे में जानतु पाएंगे आर्डिकल्स आपका रिटेंड़ारस के, अच्छा भी अच्छा हो जाता है तो कहने का मतलब भी है कि अगर आप इंगलिस सीख रहे या आप इंगलिस इस पिकिंग कोर्स आप ने जोइन किया तो अब मैं आपको यह एप पर रिक्मिनेट करूँगा जिससे कि आप जो है इस एप को इससार डाउनोड करने बाद इससे आप पढ़ सकें जिससे कि आपको हाट टैंस की और अच्छी जानकारी हो सके और आपको रिपोजीशन्स और नाउन पर नाउन और सभी चीजों की आपको ग्रामर की अच्छी नॉलेज हो सके जिससे कि डिरेक्ट और इंडिरेक्ट स्पीस डिरेशन के द्वारा जो है टैंस में कनवर्शन होता है वो भी एप डाउनोड करते हैं तो आपको जो है अच्छी नॉलेज मिलने वाली है और आप इसमें लेकिन आपको इसमें डेडिकेशन और टाइम दोनों देना पड़ेगा तब ही आपको कुछ इंग्लिस अच्छे से सीख पाएंगे अगर आप डेडिकेशन नहीं देते हैं तो आ सबस्क्राइब सकते हैं और सबस्द श्री बात है कि इसके कौंटेंट्स भेहे बहुत ही सिंपल है जिसे कि आप असानी से समझ पाते हैं और बीगनर्स के लिए बहुत ही अच्छी अप है जो यह सारी चैप्टर को कम्प्लीट कराती है और यह कहने का मतलब यह जो क्रामर ह है इंप्रूव होती है बहुत अच्छे तरीके से और आप इसमें टेस्ट भी असानी से दे पाते हैं तो आपको पता चलता है कि आपका क्रामर का लेवल कैसा है तो आप इसको जो कर पाते हैं तो आपको हमारे वीडियो पसंदे तो प्लिस लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि आपको हमारे आगाने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें थैंक्यों सो मच